हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR study में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि इस वीडियो सीरीज में हम लोग मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के लिए नॉन हिंदी के vvi objective question का चैप्टर वाइज तैयारी करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि आज इस वीडियो सीरीज की चार नंबर वीडियो है नॉन हिंदी के vvi objective question के लिए। दोस्तों, तीन वीडियो ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं। अगर अभी तक आप उस सभी तीन वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जो कि दोस्तों आपके एग्जाम के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है, जिसका लिंक दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम दे दिए हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गंवाए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। आज के इस क्लास में दोस्तों आपका जो चौथा चैप्टर है जिसका नाम है बाल गोविंद भगत, इस चैप्टर से रिलेटेड सभी क्वेश्चन को आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। यहाँ पर जो दोस्तों आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, पूछ रहे कि बाल गोविंद भगत की उम्र थी, यानी कि बाल गोविंद भगत का उम्र कितना था ये आपको बताना था। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा, यानी कि दोस्तों साठ वर्ष, क्योंकि दोस्तों बाल गोविंद भगत का जो उम्र था वो साठ वर्ष था। अगला जो यहाँ पर आपका क्वेश्चन है, पूछ रही है बाल गोविंद भगत के बेटे को मुखाग्नि किसने दी, मतलब जो आग देने का काम है <clears throat> वो किसने किया। जब उसके बेटा जो है बेटे मर जाते हैं तो, तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा, उनकी पतोह ने। इसके बाद यहाँ पर जो है अगला जो तीन नंबर दोस्तों आपका क्वेश्चन है, तीन नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर जो है आपसे पूछा जा रहा है कि बाल गोविंद भगत अपने प्रेमी मंडली के साथ इतना आनंद जो है प्रेमी मंडली के साथ इतना आनंद विभोर हो जाते थे कि खंजरी बजाते बजाते डॉट डॉट थे। खंजरी बजाते बजाते वो क्या करने लगते थे ये आपको बताना है। तो यहाँ पर खंजरी बजाते बजाते वो नाच उठते थे, यानी कि नाचने भी लगते थे। ये आपका सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला यहाँ पर जो है आपका चार नंबर क्वेश्चन है, चार नंबर क्वेश्चन पूछ रहे कि बाल गोविंद भगत हर वर्ष तीस कोस पैदल चलकर कहाँ जाते थे। तो आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी कि गंगा स्नान वो तीस कोस पैदल चल के हर वर्ष जो है जाया करते थे। इसके बाद यहाँ पर आपका जो पाँच नंबर क्वेश्चन है, पाँच नंबर क्वेश्चन पूछ रहे कि बाल गोविंद भगत पेशे से क्या थे, बाल गोविंद भगत का पेशा क्या था। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी कि गृहस्थ। गृहस्थ उसको कहते हैं दोस्तों जो व्यक्ति अपना घर खेती से चलाता हो। किससे चलाता हो दोस्तों? खेती से चलाता हो, और खेती भी कोई ज़्यादा नहीं हो, <clears throat> इतना ही खेती हो जिससे वो क्या कर सके, अपना जीवन चला सके, तो उसको हम गृहस्थ बोलते हैं। और जिस व्यक्ति के पास बहुत अधिक मात्रा में खेती है और वो इतना खेती करता है कि वो बेचता है, जैसे अनाज को बेचता भी है, तो उसको किसान बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं दोस्तों? किसान बोलते हैं। और गृहस्थ किसको बोलेंगे? जो व्यक्ति क्या करेगा, <clears throat> घरेलू काम करके घर के अंदर जो कुछ मवेशी पाल लेगा या फिर मवेशी के सहारे और जो खेती है उसके सहारे अपना जीवन चलाते हैं, उसको हम लोग गृहस्थ बोलते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपका जो छः नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे कि बेटा के मर जाने के बाद रोती हुई पतोह के पास जाकर क्या कहते हैं। जो बाल गोविंद भगत है वो बेटा, उनके बेटा के मर जाने के बाद वो जो उसकी जो पतोह है रो रही थी, तो उसको ये जाकर के क्या कहते हैं। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी कि उत्साह मनाने के लिए कहते हैं। ये आंसर सुन करके बहुत सारे लोगों को आ, पच नहीं रहा होगा, उस लोगों को जो लोग दोस्तों चैप्टर नहीं पढ़े होंगे, क्योंकि जब बेटा मर जा मर गया उसका तो उसका पतो रो रही थी, तो बाल गोविंद भगत जाते हैं उसको कहते हैं कि तुम क्या करो, उत्साह मनाओ। ये आंसर सुन के आपको आश्चर्य लग रहा होगा, आश्चर्य उसको लग रहा होगा जो चैप्टर नहीं पढ़े होंगे। भाई हम तो चैप्टर पढ़े हैं इसलिए हम आश्चर्यचकित नहीं हो रहे हैं, क्योंकि आपको बता दें <clears throat> जो उसके जो आ, बेटा का मौत होता हो जाता है तो बाल गोविंद भगत अपने पतों से कहती है कि भाई तुम क्या करो, उत्साह मनाओ। क्यों? क्योंकि आज एक आत्मा का नया जन्म हुआ है। क्योंकि हमारे हिंदू धर्म में मान्यता है कि मर जाने के बाद हमारे आत्मा का नया जन्म होता है, इसीलिए जो बाल गोविंद भगत है वो कहते हैं कि भाई तुम क्या करो, उत्साह मनाओ, रोने की बजाय तुम क्या करो, उत्साह मनाओ। अगला जो क्वेश्चन है आपका, कलम का जादूगर किन का उपनाम है, मतलब दूसरा नाम है। <clears throat> तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा, यानी कि राम वृक्ष बेनीपुरी का जो दूसरा नाम है वो है कलम का जादूगर। इसके बाद हम देखते हैं आठ नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर आपका आठ नंबर क्वेश्चन पूछे कि बाल गोविंद भगत किस विधा की रचना है। बाल गोविंद भगत जो है वो किस विधा की रचना है। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, रेखा चित्र। दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड करें, जिस ऐप पर इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। आपको बता दें कि हमारे ऐप पर आपको इसका ही पीडीएफ नहीं, बहुत सारे मैट्रिक बोर्ड एग्जाम की तैयारी के लिए ऑल सबजेक्ट का VVI subjective question, VVI objective question और ऑल सबजेक्ट का वहाँ पर Model Set भी आपको क्विक रिवीजन नोट ये सारा का सारा वहाँ पर उपलब्ध है। और जितने भी आपके क्लास चल रहे हैं सभी क्लास का नोट वहाँ पर आपको उपलब्ध है। तो उस ऐप को आप लोग इस वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के द्वारा भी डाउनलोड कर सकते हैं, या नहीं तो सीधा जो आपका प्ले स्टोर है प्ले स्टोर पे सर्च करेंगे LGR Study, तो भी दोस्तों वहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर में ही ऐप दिख जाएगा। तो वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पर इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। वहाँ पर बार बार जा कर के आप उसको रिवाइज कर सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है उसको हम देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछ रहे कि बाल गोविंद भगत के रचनाकार हैं। बाल गोविंद भगत के रचनाकार कौन है ये आपको बताना है। यहाँ पर आपका बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा, यानी कि दोस्तों राम वृक्ष बेनीपुरी इसके रचनाकार है, उसको लिखने वाले हैं। अगला दस नंबर क्वेश्चन है कि बाल गोविंद भगत कबीर को क्या मानते थे? तो कबीर को साहेब मानते थे। क्या मानते दोस्तों? साहेब, साहब मानते थे। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा और यह 2018 में पूछा भी गया है।
अगला जो आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछ रहे कि बाल जो है पूछा जा रहा है कि ग्यारह नंबर क्वेश्चन के द्वारा कि बाल गोविंद भगत के कितने बेटे थे? तो मात्र एक बेटे थे बाल गोविंद भगत के। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा, यानी कि एक, बाल गोविंद भगत के मात्र एक बेटे थे। इसके बाद यहाँ पर आपका जो बारह नंबर क्वेश्चन है, पूछ रहे बाल गोविंद भगत का बेटा था, तो वो दोस्तों बता दें कि सुस्त टाइप का था, एक्टिव नहीं था। जितना एक्टिव बाल गोविंद भगत थे उतना एक्टिव वो नहीं थे जो उनके पुत्र थे वो। और आपको बाल गोविंद भगत के बारे में उसका जो है रचना है, उसका जो शारीरिक स्थिति है उसके बारे में अगर देखा जाए तो बाल गोविंद भगत थे संत, साधु थे, लेकिन उनका भेष जो है साधु वाला नहीं था, उसका भेष था गृहस्थ वाला, और उसका बाल पूरा पक चुका था, व्हाइट व्हाइट जो है लग रहा था। ये सब बातें हैं जो आप याद रखेंगे, जो कि कहीं ना कहीं आपको मदद करेगी। अगला क्वेश्चन है, बेटे के मरने पर बाल गोविंद भगत, पहला ऑप्शन रोने लगे, दूसरा ऑप्शन गाने लगे, तीसरा ऑप्शन हंसने लगे, और चौथा ऑप्शन है सर पटकने लगे। तो जो व्यक्ति चैप्टर नहीं पढ़े होंगे वो लगाएंगे रोने लगे, क्योंकि यही जनरली होता है किसी के बेटा के मौत पर। लेकिन बाल गोविंद भगत ऐसा नहीं करते हैं, वो गाने लगे। क्या करते हैं? गाने लगते हैं। क्या होता है जब उसका बेटा का मौत हो जाता है तो आंगन में लेटा देते हैं, और यहाँ पे जैसे उनका बेटा लेटा हुआ है इस बेड पे, तो वो क्या करते हैं, इसके सामने एक छोटा सा जो है बेड लगा लेते हैं और यहाँ पे आप बैठ जाते हैं वो, और बैठ करके यहाँ पर क्या करने लगते हैं, गाने लगते हैं। और इस स्थिति को देख करके सभी जो गांव वाले होते हैं वो कहते हैं कि भाई आज बाल गोविंद भगत हंड्रेड परसेंट जो है पागल हो गया है, मतलब इसका दिमाग आज काम नहीं कर रहा है, क्योंकि अब भाई देख लो किसी का बेटा मरा हुआ है और वो क्या कर रहा है, गा रहा है, तो कोई देख करके तो ये बोलेगा भाई कि ये क्या है, पागल हो चुका है। ऐसा स्थिति जो है करता है। तो आप याद रखेंगे कि बेटा के मरने के बाद वो क्या करने लगते हैं, गाने लगते हैं। आपको गलती से भी आपको हंसने या रोने में टिक नहीं लगाना है। अगला जो आपका क्वेश्चन है उसको हम लोग देखते हैं। यहाँ पर आपका जो अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर, चौदह नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर जो है आपसे पूछा जा रहा है कि जैसा कि आप देख सकते हैं कि बाल गोविंद भगत कबीर को साहेब क्यों मानते थे। <clears throat> तो कबीर जो है उसको वो साहेब मानते थे, क्यों मानते थे? क्योंकि कबीर के आदर्शों पर चलते थे। कबीर के आदर्शों पर चलने का मतलब है कि कबीर के पद चिन्हों पर चलना, मतलब कबीर के कहे गए बातों को मानना, उसके अनुसरण करना, ये करते थे ये, इसलिए जो है उनको साहेब मानते थे। अगला जो आपका क्वेश्चन है, यहाँ आप देख पा रहे होंगे पंद्रह नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि बाल गोविंद भगत आ, किसने अपना आदर्श आ, किस किसे अपना आदर्श मानते थे?
तो अभी हम लोगों ने देखा कबीर को, और कबीर का पूरा नाम है कबीर दास। कबीर दास को वो जो है अपना आदर्श मानते थे। 2018 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है आपका 16 नंबर। 16 नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि बाल गोविंद भगत की संगीत साधना का उत्कर्ष देखा गया, मतलब जो संगीत साधना था उसका उत्कर्ष कब देखा गया? तो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही हो जाएगा, बेटे के मृत्यु के दिन उसका जो संगीत साधना का उत्कर्ष था वो देखा गया। लास्ट जो आपका सत्रह नंबर क्वेश्चन है, अगला सत्रह नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। बाल गोविंद भगत की पतो थी, क्या थी पतो? सुशील थी। सुशील मतलब बहुत ही अच्छे स्वभाव की महिला थी जो बाल गोविंद भगत की पतो थी वो। इसके बाद देखते हैं दोस्तों, आपको बता दें कि ये आपका लास्ट क्वेश्चन था। इससे दोस्तों अगले चैप्टर का जो क्लास होगा वो अगले वीडियो में हम लोग जो है पूरा डिस्कस करेंगे। आशा करते हैं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। और अगर अभी तक आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही घंटी के निशान को जरूर दबा दीजिएगा ताकि आगे आने वाला सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए।